आज हम बनाएँगे कच्चे आलू का एक बहुत ही टेस्टी डिलीशियस नाश्ता, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरा है और इसे बनाने के लिए बहुत ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो ये दो मैंने कच्चे आलू लिए हैं जिन्हें छील कर पानी में डाल दिया था ताकि से ये काले ना पड़ें। अब ये जो आलू हैं इन्हें आप ग्रेट कर लेंगे, यानी कि आलूओं को घिस लेंगे, इनके लच्छे आप तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं घिसना है आपको आलू को। तो दोनों ही आलू को मैंने घिस कर कर लिया है तैयार। और ये देखिए पानी में कितना ज़्यादा स्टार्च आ चुका है आलू का। तो इस पानी को निकाल देंगे और आलू को दो से तीन बार और अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पर आलू को मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से धोकर साफ़ कर लिया है। तो आलू को धोना बहुत ही ज़रूरी है ताकि इसे नाश्ता एकदम क्रिस्पी कुरकुरा बने। अब यहाँ गैस पर एक पैन रखा है, इसमें दो चम्मच Oil डाल दिया है। जब Oil गर्म हो जाए तो आधा चम्मच जीरा डाल दें। अब यहाँ पर एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें हींग डाल दिया है। हींग डालने से नाश्ता टेस्टी भी बनेगा और ये पेट के लिए भी अच्छा होता है। अब यहाँ पर मैंने आधा चम्मच डाल दिया है अदरक। अदरक को मैंने घिस के डाला है। आप चाहें तो इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं बारीक कट करके या घिस के, बट मैंने लहसुन नहीं डाला है। अब सारी चीज़ों को आप लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। अब यहाँ हम इसमें डाल रहे हैं पानी। तो ये मैंने एक कप पानी लिया है, अभी ये डाल दिया है और ये इसमें आधा कप पानी और डाला है। तो टोटल मैंने इसमें डेढ़ कप पानी डाला है। आपको कोई भी कटोरी ग्लास सेट करना है उससे आपको ये मेज़रमेंट ज़रूर लेना है। तो डेढ़ कप पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ मीडियम हाई रखा है और पानी को अच्छी तरीके से गर्म होने दें। अब जब पानी में उबाल आने लगे तब आपको इसमें डाल देना है हरी मिर्च। दो हरी मिर्च को बारीक कट करके डाला है और साथ ही इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। इसे भी मिक्स कर देंगे। हरी मिर्च और हरा धनिया इसी स्टेज पर डालें। अगर आप Oil में हरी मिर्च डालेंगे वो थोड़ी जली जली हो जाएँगी और इस तरह जब पानी में डालेंगे तो हरी मिर्च बहुत ही बढ़िया बनी रहेंगी और इनका बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब जो आलू हमने घिस के तैयार किए थे वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। साथ ही इसमें डाल दिया है आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच इसमें डाल दिया है लाल मिर्च पाउडर। मिक्स कर देंगे बहुत ही अच्छी तरीके से। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, इसे आप कभी भी बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं, कोई झंझट नहीं है, बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है और खाने में ये बहुत ही मज़ेदार लगती है। अब आप इसे कवर कर दें और लगभग पाँच मिनट के लिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर आप कुक होने दें। और यहाँ पर पाँच मिनट बाद ये देखिए आलू हल्के हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। आलू को आपको पूरा हंड्रेड परसेंट कुक नहीं करना है, इस तरीके से लगभग फोर्टी परसेंट के करीब ये आलू हमने कुक किए हैं। बस ऐसा ही इन्हें आपको रखना है। और अब हम अगले प्रोसेस पर चलते हैं। आपको क्या करना है, इसमें डालने के लिए आपको लेनी है सूजी। तो मैंने एक कप सूजी ली है। जिस कप से मैंने पानी मेज़र किया था उसी कप से मैंने सूजी ली है। तो आप भी जिस कप से या गिलास से पानी डालें उसी से आपको सूजी भी डालनी है।
यहाँ मैंने एक चम्मच इसमें चावल का आटा डाल दिया है। इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। सूजी बारीक मोटी जो भी आपके पास हो ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चावल का आटा डालने से नाश्ता जो है वो और भी क्रिस्पी कुरकुरा हो जाएगा, इसलिए मैंने डाला है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप भी कर सकते हैं चावल का आटा। सारी चीज़ों को मिक्स कर दें, लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे कुक करें। बहुत ही अच्छे से कुक करेंगे, इसमें बिल्कुल गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। इस तरह दबा दबा कर अच्छे से इसे मिक्स कर लें। थोड़ी देर में जो सूजी है सारा पानी सोख लेती है और इस तरह डो तैयार हो जाता है। चार मिनट के लिए इसे कुक कर लिया है। अब गैस का फ्लेम ऑफ करके पाँच मिनट ढक कर छोड़ देंगे और पाँच मिनट में ये देखिए अच्छी तरह फूल कर तैयार है। इसमें एक चौथाई चम्मच मैंने गरम मसाला डाल दिया है और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और डाल दिया है। दो चम्मच इसमें नींबू का रस डाल दिया है। आप नींबू का रस नहीं डालना चाहते तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम इसे बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। गैस बंद करने के बाद आप इसे थोड़ी देर इस तरह ढककर भाप में रखेंगे ना तो ये बहुत ही अच्छे से तैयार हो जाता है। और अब यहाँ पर मैंने ली है एक प्लेट और प्लेट को Oil लगाकर आपको चिकना कर लेना है। इसे अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेंगे और अब जो हमने सूजी का डो तैयार किया है वो हम इसमें डाल देंगे। और अब आप इसे सेट कर लें। इस तरह स्पैचुला से दबाकर या फिर हाथों से आप इसे ऐसे सेट कर लें। मैंने यहाँ इसे स्क्वायर शेप दिया है। जब ये गरम गरम हो ना तभी आप इसे सेट कर लें। अगर ये ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो इस तरह सेट करने में परेशानी आएगी। तो यहाँ पर सूजी और आलू के डो को सेट कर लिया है और इसे थोड़ा मोटा ही रखा है मैंने। और अब हम इसे 15-20 मिनट के लिए छोड़ देंगे और 15-20 मिनट में ये सेट हो जाएगा। फिर हम इसे इस तरीके से कट कर लेंगे। आप चाहें जैसे इसकी पीसेस कट कर सकते हैं, मैं इसे स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। तो यहाँ पर ये मैंने बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे पीसेस नहीं बनाए हैं, थोड़े बड़े-बड़े पीसेस तैयार किए हैं। इस नाश्ता की एक ख़ास बात और है, आप इसे इस तरह बनाकर एयर टाइट बॉक्स में स्टोर करके फ्रीजर में रख दीजिए। पूरे 15 से 20 दिन तक आप इसे स्टोर करके फ्रीजर में रख सकते हैं और जब भी नाश्ता खाने का मन करे इसे निकालिए, शैलो फ्राई या डीप फ्राई कीजिए और नाश्ता को एंजॉय कीजिए। नाश्ता फ्राई करने के लिए ये मैंने Oil पहले ही गर्म करने रख दिया था। Oil अच्छा गर्म हो चुका है और गैस का फ्लेम मैंने यहाँ मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम पर आपको ये नाश्ता फ्राई करना है। गैस का फ्लेम लो नहीं रखेंगे। अगर आप लो फ्लेम रखेंगे तो नाश्ता हो सकता है Oil ज़्यादा सोख ले या आपका नाश्ता खुल जाए Oil में, तो इसलिए ध्यान रखें गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखें और इस नाश्ता को फ्राई करें। एक तरफ से एक डेढ़ मिनट तक सिकने दें और उसके बाद आप नाश्ता को पलट दें। सारे पीसेस को पलटने के बाद दूसरी तरफ से भी इसे इसी तरीके से सिकने दें और नाश्ता को अलट पलट कर दोनों ही तरफ से डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक सेक कर तैयार करें। तो ये देखिए नाश्ता कितना सुंदर दिखाई दे रहा है, इवनली सिक कर तैयार हुआ है, बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है। तो बस नाश्ता को अब इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे वरना नाश्ता जल जाएगा। तो चलिए इस नाश्ता को निकाल लेते हैं।
तो सारे पीसेस को हम Oil से निकाल लेंगे और दूसरा बैच भी हम इसी तरीके से फ्राई करके तैयार करेंगे। तो अब यहाँ पर इस नाश्ता को मैंने कर लिया है सर्व। इसे टमाटो सॉस और हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व किया है, जिसके साथ ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखाती हूँ नाश्ता कितना ज़्यादा टेस्टी बना है, बाहर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट। वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब।